Hello everyone, welcome to my channel, I hope आप बहुत अच्छे होंगे, बहुत अच्छे से अपना और अपनो का ध्यान रख रहे होंगे आज है संडे और संडे को स्पैशल बनाने के लिए मैं यहां बना रही हूँ मेरे आल टाइम फेवरिट छोले भटूरे एंड विंटर स्पैशल काजर हलवा, मेरी फेमली में छोले भटूरे सभी को बहुत पसंद है और मुझे खुद भी बहुत पसंद है चलिए, तो पहले भटूरे बनाने की प्रपरेशन कर लेते हैं भटूरे बनाने के लिए मैंने यहां अड़ किया है 2 cups of all-purpose flour, 1-4 cup fine suji, 1 tablespoon powdered sugar, 1 tablespoon baking powder, 1-4 tablespoon baking soda, salt as per your taste, 1-3 cup curd and around 3-4 cup of water to knead it अब इसके top surface पे थोड़ा सा oil लगा कर इसे damp close से cover करकर रख देंगे for around 1 hour छोले boil होने रख देते हैं, छोलों को मैंने overnight soak होने रख दिया था, यह अच्छे से full गए है छोले boil करने के लिए हमें एक पोटली बनानी होती है, मैं यहां एक tea ball strainer use कर रही हूँ इसमें add करूंगी 1 tablespoon चाय पती, एक बड़ी इलाइची, दो से तीन लॉंग, एक चोटा सा star anise, इसमें मैं जादा मसाले add नहीं करती हूँ क्योंकि मैं homemade masala use करूंगी उसमें भी यह सभी masala use होते हैं चलिए जब तक छोले boil होते हैं, हम halwa banana start कर देते हैं these are around 1 kg of carrots, carrots को मैंने अच्छे से wash करकर grate कर लिया है अब halwa बनाने के लिए मैं use कर रही हूँ एक heavy bottom कढ़ाई, इसमें add करेंगे 1 tablespoon of ghee और carrots को इस घी में अच्छे से भून देंगे, इस तरह से घी में भूनने से carrots soft हो जाते हैं और इनका जो एक raw flavor होता है वह भी निकल जाता है तो इस तरह से 2-3 minute के लिए आप घी में इसको भून ले और उसके बाद इसमें add करेंगे 1 cup of milk अब इसे low flame पर cover करके 10 minutes के लिए cook होने रब देंगे parallel cooking चल रही है किचिन में एक तरफ छोले boil हो रहे हैं एक तरफ हलवा बन रहा है और यहां मैं बना रही हूं छोले मसाला छोले मसाला बनाने के लिए मैंने सबी खड़े मसालों को लाइक जीरा, साबुधनिया, लॉंग, 8-10 काली मिर्च, दाल चीनी, सुखी, लाल मिर्च, एक स्टार रैनीस और मेस को ड्राय रोस्ट कर लिया है लास्ट में इसमें मैंने अट की है कसूरी मेथी, आपके पास अनार दाना हो तो जरूर अट कीजेगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है मेरे पास नहीं था, इसलिए मैंने नहीं अट किया है इनको अच्छे से ठंडा होने के बाद ग्राइंड कर लेंगे छोले अच्छे से बॉइल हो गए है, चार से पांच विसल में बॉइल हो जाते है जादा बॉइल हो जाएंगे तो फ्राइ करते टाइम एकदम हलवे जैसा टेक्स्चर हो जाएगा तो बॉइल करते वक्त थोड़ा सा ध्यान रखे यहां मैंने पैन में एड़ किया है 4 टेबल स्पून ओईल, 1 बेली और जिंजर गार्लिक पेस्ट अब यहां एड़ कर रही हूँ चॉप्ट अनियन, चॉप्ट अनियन ही यूज करें इससे ग्रेवी का टेक्स्चर बहुत अच्छा आता है भटूरों के साथ छोले थोड़े थिक ग्रेवी के ही अच्छे लगते हैं तो चॉप्ट अनियन यूज करने से आपकी ग्रेवी काफ़ी अच्छे बनेगी चलिए, जब तक अनियन फ्राय हो रहे हैं, हलपा चेक कर लेते हैं यह काफी अच्छे से कुक हो गया है, कैरेट्स भी सॉफ्ट हो गये है अब हम इसमें आड़ करेंगे हाफ कप अफ हेवी विपिंग क्रीम और कवर करके 5-7 मिनिट्स के लिए कुक कर लेंगे 5-7 मिनिट्स करने के बाद अब हम इसमें आड़ करेंगे शुगर शुगर एड़ करने के बाद इसे चलाते हुए आपको कुक करना है और आप देखेंगे कि आपके हलवे के ऊपर एक शाइन आ जाएगी तो बस अब यह हमारी फाइनल स्टेज है मैं इसमें आड़ कर रही हूँ वन टेबल स्पून ओव घी और होम मेट खुआ आप स्टोर बाट खुआ भी यूज़ कर सकते हैं और घर में भी यह बहुत एजी ली बन जाता है मैंने घर में ही बनाया है विद मिल्क पाउडर घी और मिल्क अब इसे कॉंटेनस ली चलाते हुए मसाले के साथ कोप करेंगे फिर पानी एड़ करेंगे कुछ छोलों को इस तरह से मैश कर लें इससे ग्रेवी थोड़ी थिक हो जाएगी और भटूरों के साथ थोड़ी थिक छोले ही अच्छे लगते हैं यहां एड़ कर रही हूं मैंगो पाउडर और काला नमक काला नमक ज़रूर एड़ करें इससे भी काफी अच्छा टेस्ट आता है हलवा एकदम रेड़ी है टाइम टू आड़ कार्डमम पाउडर और नटमेक पाउडर बहुत अच्छा हलवा बनाता बहुत ही टेस्टी हलवा बनाता सभी को बहुत पसंद आया लुक एड़ टेक्श्चर अगर आप भी हलवा बनाने का सोच रहे हैं तो एक बार इस मैथट से जरूर बनाएगा आम शोर यू विल लव एट चलिए अब इसमें एड़ कर लेते हैं कुछ नट्स नट्स आप हलवा बनाते टाइम भी आड़ कर सकते हैं लेकिन जब इस तरह से घी में रोस्ट करकर हम उपर से इन्हें आड़ करते हैं तो इनका क्रंच बना रहता है और हलवा खाने में बहुत मज़ा आता है छोली भी रेडी हैं अब इन्हें गार्निश करेंगे विद फ्यू ग्रीन चिली जिंजर जूलियंस और फ्रेश कोरियंडर इस स्टेश पर आप एक घी का तड़का भी लगा सकते हैं मैं आज नहीं लगा रही हूँ क्योंकि घी वाला हलवा भी खाना है साथ में पर अगर आप किसी पार्टी के लिए बना रहे हैं फ्रेंड्स के लिए बना रहे हैं तो घी का तड़का जरूर लगाएं उससे आपके छोलो का टेस्ट एस वेल एस लुक दोनों ही बहुत एनांस हो जाएगा चलिए अब सब कुछ रेड़ी है फटा फट से भटूरे फ्राय कर लेते हैं और खाने वाले भी एकदम देड़ी हैं एवरिवन इस सो हंगरी थोड़ा लेट हो गया है छोले भटूरे अनियन चटनी होमेड गाजर मूली पिकल है ना एकदम परफेक्ट छोले भटूरे प्लेट माई हजबन वोज लाई कि मैं तो पहले ये टेम्टिंग हलवा ट्राय करूंगा देन छोले भटूरे चलिए तो ये था हमारा स्वीट अन स्पाइसी संडे ब्रंच I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा मिलती हूँ आपसे एक और नए वीडियो के साथ Till then keep spreading lots of love and happiness around yourself. Bye Bye